Hello everyone, कैसे हैं आप लोग मैं हूँ आपका physics teacher गुरसिवक से आज आया हूँ part 3 लेके center of mass का तो अपने लोग पिछली दोग वीडियो में क्या कर चुके हैं We have already discussed about the center of mass of the system of particles कि अगर एक से ज़्यादा particles हैं उनका अगर मुझे center of mass निकाल ला हैं तो मैंने उसके बारे में आपको पहली वीडियो में बताया था ठीक, दूसरी वीडियो में अपने लोगों ने क्या discuss करा कि system of particles की जगा अब अपने पास क्या है large body से जिनका mass continuously distributed है उनका अपने लोगों को अगर center of mass निकाल ला है तो उसके बारे में अपने लोगों ने अलग-अलग figures के लिए center of mass derive करा हुआ ठीक है अब बात करेगे कि center of mass का motion उसके बारे में कि उसकी velocity कितनी होगी उसका acceleration कितना होगा उसमें कितना displacement कवर करा होगा एक particular time में उनके बारे में आज अपने लोग discuss करेंगे तो शुरुआत करते हैं एक general formula से जो अपने लोगों को already पता है जैसे r will be equal to r of what center of mass position of center of mass के लिए formula क्या था m1 r1 plus m2 r2 plus m3 r3 plus so on plus mn rn whole divided by what whole divided by m1 plus m2 plus m3 plus so on plus mn यह simple सा formula अपने लोगोंने पहली ही particular video में study कर रहा हुआ है जिसमें लोगोंने central mass निकालने की कोशिश करें थी उसमें x cm के लिए formula था आपको गरिया दो x coordinate का central mass m1 x1 plus m2 x2 and so on whole divided by m1 plus m2 plus so on सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब के लिए पर लोग सेंट्रों मस्क्राइब यह पोजिशन चेंज होगी तो automatically इसका मतलब क्या है वहाँ पर विलॉस्टी आजाएगी तो इन परडिक्लर पोजिशन की चेंज क्या बताएगी विलॉस्टी अगर मैं इसको टाइम के बाद साथ डिफ्रेंशिट करूँ तो एंदु की विलॉस्टी है वह अनाशिक हो जाएगी तो बेसिकली क्या करते हैं अपने लोग डिफ्रेंशिट करते दो तरफ डिफॉरेंशियेटिंग कि डिफ्रेंशियेटिंग बोट साइट्स बोट साइट्स विद रिस्टक टू स्मॉल टी अभी आपको यह समझ में आजा को कि इसके ओपर कोशन आएंगे तो कैसी आएंगे कोशन मैं करूंगों उसकी चींदा बिलकुल ना करें कोशन आने वाले इसके बाद अभी के लिए बस इतना समझेए कि कैसे एक पोजीशन चेंज होगी तो विलास्टी मिल जागी कैसे एक विलास्टी चेंज होगी तो आपको एक्सलूशन मिल जाएगा तो वह पटिकुलर पोजीशन सेंटर मास की है विलास्टी सेंटर मास की है एक्सलेशन भी सेंटर ऑफ मास का होगा आप लोगों ने शुरू में ही सेकंड जो अपका थर्ड इनुट उसमें एक फॉर्मला स्टी करा था एफ इस इक्वल टू एम एक लाज बादिशन एक ही जब हम बात करते हैं हम यह कहते हैं कि कंप्लीट बॉटी के उपर लग रहा है इस इलकुल शही बात है ठिक बट एक परिक्लिट लगािक भी कंसीडर करना चाहिए था कि किस पॉटै। पर लग रहा है उस बॉड़ी की तो एक्सलेशन को मैं लूधा हुप उन आपर लग रहा हुट है तो एक्स पर लग रहा होता है तो यहां पर अगर अपर मैं यह बोलूम एस एकल सरह करते हैं तो आप ने सब्सक्राइब करा हुआ है तो इसमें विस्टिकली क्या है आपका जो एक्सक्राइशन है वो कहां लग रहा है सेंटर ओव मास पे लग रहा है अब आगे डिफ्रेंशेटिंग बोस साइट तो ध्यान से देखें डिनॉमिनेटर में सब्सक्राइब कोई कंप्लीट बॉड़ी है तो इसमें नंबर आपार्टिकल्स होगे अगर यह नंबर आपार्टिकल्स हैं हर पार्टिकल का मास M1 M2 M3 M4 M5 M6 M1 M1 अब अगर मैं इस सब्सक्राइब कर दो तो मुझे मिल जागा टूटल मास उस्दापटिक यो बॉड़ी त सब्सक्राइब को मैं डिफ्रेंशिट करूंगा तो M1 DR1 अपॉन टी अप्लस M2 DR2 अपॉन टी प्लस M3 DR3 अपॉन टी एन प्लस सों और कहां तो कि जाएगा और N तक चला जाएगा ठीक है अंडर्सूड है और इदर आपके पास क्या होगा दे आर्सी ओम अपॉन टी तो भाई यहां पर आप डिफ्रेंशिट कर रहे हो पोजीशन को विदर रिस्पेट्ट्टू तो क्या मिलती है विलॉस्टी मिल जाती सेंट्र मास की ठीक और वन अपॉन एम तो इदर लियो हैं आपका इदर आजागा तो उदर कह मिला M1 V1 प्ल तो मोमेंटम किसका सेंटर ऑफ मास का किसके बराबर पीवन प्लस टीटू प्लस टीट्री प्लस सो और यहां पर इस पार्टिकल का मोमेंटम कुछ और है इसका कुछ और होगा इसका कुछ और होगा जब इनका रिजल्टन निकालोगे तो किसके बरापर आएगा मोमेंटम सेंटर और मास्ट के बदा अगर मुझे एक्सलिशन निकालना है तो इसको इसको अब नाम दे सकते हो इसको इक्रेश्चन नमबर टू नाम दे सकते हो तो डिफरेंशेटिंग फस्ट डिरिस्ट्ट तू करता हूं तो मुझे क्या मिलेगा M A C U M कैसे velocity का difference time के बद रिस्पेक्ट क्या देगा acceleration देगा is equal to M1 velocity V1 का difference time के बद रिस्पेक्ट acceleration देगा M2 into V2 V2 के लिए A2 आ जाना चाहिए plus M3 A3 आ जाना चाहिए and plus so on तो यहां बार क्या दिख रहा है आपको mass into acceleration acceleration तो यह acceleration किसका है यह center of mass का है यह A1 यह A2 यह A3 number of अलग अलग particles हैं उनका acceleration A1, A2, A3 रिपर्जन करेंगे उसके बाद इसका net acceleration मिलेगा वो ACOM को रिपर्जन करेंगा ठीक अगर आप यहां से force के expression निखालना जाते हो तो यहां पर साफ दिख रहा है force इसको मैं net force भी कहा सकता हूं will be equal to F1 plus F2 plus F3 plus so on यह भी लिख सकता हूं यहां पर इस expression को क्या करो time के विद रिप्रेंशिट कर दो तो न्यूटन के second law से rate of change of momentum क्या आता है force आता है तो आपको फिर से वही मिल जानी चाहिए ठीक है तो differentiating momentum with respect to time will give you what net force ठीक यह मिलेगा अब यहां से conservation of momentum का expression देख लिजीए ठीक है जो फंडा आपका हर जगा लगता है वह यहां भी लगेगा conservation of linear momentum तो if if f net is equal to zero अगर f net के value zero के बराबर हो जाती है तो dp c om upon dt will be equal to zero ठीक तो differentiation of momentum with respect to time will be equal to zero तो p c om क्या हो जाएगा constant that is conserve हो जाएगा कोई doubt इसमें तो momentum आपका क्या हो जाएगा conserve हो जाएगा इस तरह से clear है ठीक तो ये तो बात रही है आपकी motion थी अब इसके basis के ओपर quotient देख लीजेगा तो ये formulas नहीं भूलना है आपने एक r1 वाला ठीक है एक velocity वाला और एक acceleration वाला ठीक है formulas बहुत important है अब एक quotient आपको करवाया जाएगा वो देखिएगा suppose एक body है आपके पास या 2 kg suppose ठीक है ये move कर रही है नीचे की तरह दूसरी body यहाँ है suppose ये 3 kg है ये move कर रही है इदर इसकी velocity है मालो 5 meter per second इसकी velocity यहाँ पर 10 meter per second ठीक है suppose ये move कर रहा था 30 degree के साथ और ये move कर रहा था 45 degree के साथ suppose अब बोला गया है इन दुनों bodies के जो center of mass होगा उसकी velocity बता करिये क्या होगी ठीक तो भई velocity of center of mass के लिए formula क्या था M1 V1 plus M2 V2 whole divided by M1 plus M2 ठीक अब कहियों के दमाग में होगा कि M1 है V1 है M2 है V2 है values को put करो answer आजाएगा तो ऐसा नहीं है यहां पर बिल्कुल भी नहीं यहां से देखिए अगर मैं इसको मान लेता हूँ X axis और यह मान लेते हैं Y axis ठीक तो भई इसके दो coordinates वो है components हाँ है न बिल्कुल होगे तो एक component इदर हो गया इसको मैं अगर मैं यह V1 मानूँगा तो यह VX1 मानूँगा इसको और यह VY1 मानूँगा तो यह VX1 की value कितनी होगी 5 cos 30 degrees और इदर यह 5 sin 30 degrees clear similarly यहां पर इसकी value देखिए इसके वे दो component एक इदर और एक इदर ठीक दो component तो अगर यह V2 हुआ तो इसकी वेली क्या होगी V2 cos 45 degree और इदर V2 sin 45 degree ठीक तो इसका मतलब center of mass के भी दो component होने चाहिए X और Y तो आपको क्या करना होगा center of mass का X component निकालना होगा तो वो कैसे मिलेगा M1 VX1 plus M2 VX2 whole divided by M1 plus M2 ठीक similarly center of mass का Y coordinate पर निकालना होगा तो वो कैसे मिलेगा भई similarly यह formula लगाए M1 VY1 plus M2 VY2 whole divided by M1 plus M2 ठीक अब आपको क्या मिला दो component मिले center of mass के तो center of mass सब्रोज़ अगर यह है इसके दो component आपको मिल चुके है एक X axis के लाँ ठीक है और एक Y axis के लाँ इसके अब दो component तो resultant जाएगा इदर that is V net तो V net की value आपको निकाल नहीं पड़ेगी तो वो कैसे मिलेगी under root of VX2 plus VY2 मिल जाएगा तो आपको net velocity जो center of mass की वो कुछ इस तरह से मिल जानी है ठीक है अब पहले तो इसको solve करते हैं चलिए देखते हैं अब देख भाई आपके पास M1 की value क्या है M1 की value 2 है VX1 VX1 जान से देखो 5 cos 30 cos 30 बोले तो 5 root 3 upon 2 तो 5 root 3 upon 2 plus M2 की value 3 VX2 VX2 कितना था VX2 कहां है यह आपका पास VX2 ठीक है यह VX2 की value कितनी है V2 V2 कितना है 10 10 cos 45 बोले तो 10 upon root 2 divided by M1 plus M2 that is 2 plus 3 clear इसको solve करेंगे अपने लोग तो आपको answer मिल जाना चाहिए similarly M1 की value क्या है आपके 2 kgs VY1 VY1 जान से देखे किता है 5 बट कैसा है 5 यह minus का है plus का है यह आपका है minus का क्यों क्यों क्योंकि नीचे की तरफ है इसको minus का put करना बढ़ेगा ठीक है तो minus का 5 और साथ में अगर यह नेगटिव आती है तो अगर यह पॉस्टिव आती है तो यह वाला कंपोनेंट नीचे आजाएगा अगर यह नेगटिव आती है तो अगर यह पॉस्टिव आती है तो ऊपर रहे होगा ठीक है अगर यह नीचे आती है तो इसके साथ जो नेट विलॉस्टी होगी वह इधर की साइड होगी ठीक है इन दोनों की प्रटिकुलर वैलियूस का अंसर आपने निकाल के कमेंट बॉक्स में अंसर लिखते हैं ठीक है अगला कोशन देखते हैं आपका फेवरेट कोशन है वो पुली बहुत अच्छी लगत के बॉन ऴॉन के जी वाली और एक यह फो बॉन के जी है वाली ठीक है अब आपको बुला गया है इसका सेंट्रा मास निकाल रहूस्य इसका जो वय झाल डी का जlando मास का एक्कषण हूं वह पता कर यह च्स llet can यह मास M1 यह मास M2 एक्सलेशन ऑफ सेंट्रों मास का फॉर्मला क्या होता है M1 A1 प्लस M2 A2 ठीक होल्ड वर्डवाय M1 प्लस M2 A1 किसका होगा इसका A2 किसका होगा इसका दोनों को फूट करोगे अब यह पुल ही जान से देखे कुछ इस्थरा से लगी हुई है तो आपको एवन निकालना है पहले तो आपको नीपता ही कैसे निकालते हैं यह मद्वार्व मूंजी यह मुद्वाद आ रहा रहां गुछ यह टैंशन टी तो यह भी टैंशन टी ठीक तो एमवन के लिए ज्य इकौल डू, एकौल टू एक्सलेसचनssa- laboratories ऑ एक्सलेसटनां, नीचे की तरफ ए 2 इसको ए2 नाम र ठीक सितलोन ऊंड। तो M1 M2G minus M1G will be equal to M1 plus M2 into A A की value क्या आ रही है ज्यान से देखेगा A की value आ जागी यहांपर M2 minus M1 hold by M1 plus M2 और उपर आ गया G M2 की value कित्की है तो minus का 1 तो कितना है 1 upon 2 plus 1 3 into 9.8 चलिए माल लिए इसको 9.9 माल लेता हूं सोड़ी दिर के लिए अपका solutions easy आ जाएगा तो 3.3 तो A की value आई 3.3 अगर A की value 3.3 है तो जहां से देखेगा इसको positive मानता हूं तो यह automatically negative हो जाएगी तो A1 की value कितनी आई A1 की value आई minus का 3.3 A2 की value कितनी आई ठीक है प्लस का 3.3 तो अब A, C, O, M तो M1 की value है 1 A1 की value है minus का 3.3 plus M2 की value है 2 A2 की value कितनी है A2 की value है plus का 3.3 इनको put करोगे divide करोगे M1 plus M2 तो M1 और M2 that is 1 plus 2 gives you minus का 3.3 plus 6.6 divided by 3 तो आपके पास अंसर आता है plus का 3.3 hold divided by 3 तो इसको divide करोगे तो 1.1 meter per second का square तो यह आपके पास अंसर आना है देख लिए जल्दी से हो जाएगा? चलिए आगे बढ़ते हैं पहली वीडियो में मैंने system of particles के लिए एक कोशन करवाया था और साथ में साथ एक formula भी derive करवाया था जिसमें मैंने का था कि अगर आप कभी भी दो bodies के लिए center of mass जो shift हो सकता है या नहीं होता है उसके लिए अगर आपको formula लगाना है तो आप यह वाला formula लगा सकते हो M1 R1 is equal to M2 R2 यह तब लगाते हैं जब दो particular bodies आपस में रखी आती है एक दूरी पर और एक body अगर move करती है तो दूसरी के लिए आपको पता करना होता है कि वो गतना move करे ताकि center of mass shift ना हो ठीक है तो जैसे मान लेता हूँ कि suppose अगर एक body आ रखी है 20 kg की वो हो यह यह बाली बाडी मूँव कर जाती है 3 cm ठेक है तो बाइ वाद दिस्टने ना ही 40 kg की को ढम सेड़ी conven मिगाव की आउखी पूए ला को मिकार ऑ तो जेस्किमवाद घखी चितंवे विए 1913 बाइखी 1 अगर आपको यह पता करना है तो अब ज्ञांद से देखिया भई अगर एक इसके लिए आपको यह सेंटर आपको अगर असके लिए आपको यह सब्सक्राइब R is equal to M1 R1 plus M2 R2 whole divided by M1 plus M2 अब differentiate कर दीजिए दुरो दुरो तो भई इसका differentiation करा तो DR इसका differentiation करा तो DR1 plus इसका differentiation करा तो DR2 whole divided by M1 plus M2 clear यहां तक DR बोले तो क्या change in R change in the position of center of mass DR1 क्या है change in the position of mass M1 DR2 क्या है change in the position of mass M2 ठीक है हमें नहीं पता भई इसके अंदर का change कितना है जो हमें निकालना है by what distance must have 30 kg mass be moved so that center of mass remains fixed तो center of mass fixed है पहले जितने ही है इसमें कोई change आयागा है नहीं तो change नहीं आयागा तो ही 0 mass M1 कितना है 20 move कर रहा है left to right उदर के तरफ जा रहा है जब उदर के तरफ जा रहा है तो plus का कितना 3 cm ठीक है अब plus N2 N2 कितना है 30 into DR2 में पता नहीं है divided by जो भी होगा वो इदर जागा तो वो बीजीरो हो जाए ठीक है अब यह आया शिक्स्टी is equal to minus 30 कितना है 30 kg को मूव करना है 2 cm अब किदर के तरफ मूव करना है तो यह body something यहाँ आजाने चाहिए that is 2 cm की दुरी पर चलकी आजाने चाहिए अगर यह body यहाँ आ चुकी है 3 cm की दुरी चलके तो इसको 2 cm चलकी आगए आजाना चाहिए ताकि यह center of mass कुछ से क्या रहा है ठीक लीजिए ऐसे questions अगर आते हैं तो clear है ठीक अगर जैसे यह 15 kg से ठीक है 15 kg और यह मान लेता हूं 30 kg और यह कुछ इस तरह से वर्टिक लिए अगर यह 5 cm ऊपर चला जाता है मैं मान लेता हूं यह 5 cm ऊपर चला जाता है तो बोला गया 30 kg कितना राइज यह फॉलो ताकि उसका center of mass ठीक से ठीक के जी आपका राइज यह फॉलो ताकि आपका center of mass चलो मान लेते हैं राइज रहे था वर्टिक लिए अचरी नाथं कितना ताकिंड यह 30 kg मास राइज राइज प्रीदड आ थाईज रहे वार्ट आट आढ कितना तर एंट थी नाथ आपने वीडियो को पॉस्ट करके ट्राइक कर लिया होगा ठीक है अब अगला देखते हैं एंसर कैसे करवाएंगे ठीक है अब देखो कोशन वही सेन तरीका इसमें कोई चेंज नहीं है अब यहां पर डियर क्या है चेंज इसेंटर मास ठीक है सब दिखरा किता है एक संटीविटर कहां ऊपर उपर अले को क्या लिया पॉस्टिव अबन ऐसको मंदिया एमड़े स्कों मलें एमन किता 15 कि इस डी आटू उपर की तरफ राइस हो वह तो भी प्लस करेंगे ठीक है प्लस एंटू इन्टू डी आर्टू डिवाईज भाई एमएंटू यह मान यह किता 15 ब्लस और यह पुलिए यह घख लिए तर्टिवें लिए तो 70 पर जाएगा तो माइनस का 30 is equal to 30 दे आर 2 तो कितना है तो दी आर 2 की value आगे minus का 1 cm क्या मतलब हुआ अगर ये 5 cm ऊपर rise कर रहा है center of mass 1 cm से rise कर रहा है तो इसको नीचे किताना चाहिए minus का 1 that is नीचे 1 cm इसको आ जाना नहीं है ताकि center of mass की value 1 cm से rise कर चाहिए सुपले clear परिकत अब थोड़ा सा हटके आपको कुछ करना पड़ेगा थोड़ा सा हटके observations अभी तक हम किसी के विद्रेस तक नहीं रहे रहे हैं अभी observation systems के विदनी चल रही थी system एक दूसरे को दीख रहा था वर system की bodies एक दूसरे को देखके observations ले रहे हैं अब जो observations रहे हैं बाहर फिड़े बंदे की विज़े जैसे some important cases some more cases ले दो या important तो सभी है some more cases अब some more cases में बात करते हैं suppose अगर यह ना हुआ है यह बोट है ठीक है यहां खड़े हैं कोई बहुत रुच्च दिकारी ठीक यह पहीं का जाहरा लेने जा रहे हैं कहीं बर गूमने जा रहे हैं और कुने भी इन्होंने पैर रखा इनका मन है उस एंड़ पर जाने पर बोट भी रुकी पड़ी है ताकि बाकी बंदे आ जाए अब जब यह आगे आगे की तरह मूव करेंगे जब यह आगे की तरह मूव करेंगे तो बोट पीछे की तरफ जाएंगे क्योंकि यह सर्फेस कैसा है फ्रिक्शनलस कैसा है फ्रिक्शनलस है तो यह आगे की तरफ जब जाएगा पुश करेगा पैर को पीछे की तरफ पुश करेगा तो बोट को तो इस तरह से बार खड़ा हुआ बंदा क्या देख रहा है इसको मूव होते हुए इसको मुव होते हुए इसको मुव होते हुए अब आपको अगर ऐसे कोशन करनी हो चलो और देखते हैं सिमिलर अगर एक बैलून है बैलून गुबारा एक गुबारा है स्टाइलिंग बगलत है कोई बात नहीं और यहां एक बंदा जो इसको पर चड़ना जा रहा है बंदर उपर की तरफ जब जाएगा किसी विलास्थी वीवन से तो गुबारे उपर जब चड़ रहा होगा ज़ब चड़ रहा होगा उपर तो गुबारा नीची आरyeong अपने किसी विलॉस्य विटू के सब तो उस समय के लिए सेंट्र उमास की पुजिशन या विलॉस्य पता करने के लिए अपने क्या करेंगे एक अलग ही फंड़ाय करेंगे जिसका वारा मैं आपको बताने चाहरा हूँ अब एक और कैसे जैसे कोई ट्रॉली है जिस सबोस ठीक है उसके नीचे विल्स लगे हुआ है अब आपने कभी नोटिस करा होगी जब आप यहां से जम्प करती हो इदर जब आप जम्प करोगे तो ट्रॉली उदर के तरफ भागेगी आपने जम्प करा तो पुष्ट करागा लुका आताने को पिशी की तरफ तब है जब आपने पिशे की तरफ पुष्ट कर ना थेंट तो ट्रॉली कितने विलाॉसटी से बस अभी इसविझे अगर आपको आपको पथा करना होंगी तो अब समझना है कैसे केसे को करना कैसे है यह सौल कैसे करना है ठीक है अब इदक मैंने शुरू में ही कुछ expressions आपको बताई थी तो फाल्टुक expressions नहीं थी कैसे पहली expression ही मैंने आपको यह बताई थी ACOM is equal to m1 a1 plus m2 a2 plus m3 a3 plus so on whole divided by m1 plus m2 plus m3 plus so on थेक कुछ ऐसा था ना अब यहां पर देखो अब यह particular body है कोई इसमें number of particles है ठीक है number of particles है M1 M2 M3 तो यह जो ACOM है इस body का परेना की center of mass होगा यह उसके लिए acceleration की बात कर रहा है इसका acceleration A1 इसका acceleration A2 इसका acceleration A3 and so on कुछ ऐसे होगा हाँ यह ना बिल्कुल ठीक देट इस अगर सारे masses को मैं add कर दूं तो मुझे मिल जाएगा capital M so that is capital M into ACOM will be equal to M1 A1 plus M2 A2 plus so on अब यह आप अगर आप ज्यान से देखें तो यह F net की बात कर दा है F net will be equal to F1 plus F2 plus so on हर प्रटिकर पार्टिकर की प्रटिका फोर्स भी ते गिवन F1 हो गया F2 हो गया F3 and so on अगर if F net की value अगर 0 गोजाए F4 नेट जो आपका है अगर वो जीरो हो जाए तो क्या लगता है क्या सेंटर मार्स का जो एक्सेलेशन है वो भी जीरो होना चाहिए बेलको देन देन एसी ओम विल आल्सो भी जीरो क्या A1 is equal to A2 is equal to A3 is equal to so on यह भी सब जीरो हो जाने चाहिए क्या क्या जब अगर A,C,O,N 0 है तो A1,A2,A3 यह सब जीरो हो जाने चाहिए क्या है नाट कंबल सरी नाट कंबल सरी ऐसा क्यों हो सकता है कि इन पार्टिकल्स की उपर फोर्स लगें F1,F2,F3 यह सारे की सारे फोर्स लगें इन सारे फोर्स का जो रिजल्टेंट फोर्स था एफ जीरो आय जो जो जीरो आया है तो अलग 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 वार्टिकल्स के लगें F1,F2,F3 लगें उनका नेट फोर्स जीरो हो जो जब F1,F2,F3 यह सब लग रहे है तो A1,A2,A3 यह सब भी तो हो नहीं बिल्कुल होगे कोई क्या है ठीक है तो जब F1,F2,F3 होगे तो A1,A2 और A3 भी होने चाहिए ठेक है अब जब चैन्टर मासका एक्सलेशन जीरो थो विलाशिटी आफ सेंटरों मासक्त क्या होगी है जी रो नाई माइव तुमपल सरी डिपेंडिंग अपॉन दा इनीशिल कंडिशन वी सी ओ एम डिपेंड गरेगी उसके इनीशिल कंडिशन बर कि इनीशली आपका वो पर्टिकुलर बॉडि का सेंटर मास कैसी पोजीशन पे है रेस्ट पे है या मोशन ठीक है इफ अल्रड़ जाएगर उसी विलोच्टी से चलता जाएगा अगर और अल्रड़ी वो पर्टिकुलर पार्टिकल आपका मोशन में था तो वी सी एम बोले तो पैंटर मास आपका उसी विलोच्टी से चलता जाएगा उसको रोकने वाला फिर कुई लिए बट बट इफ एट रेस्ट एंसरी न कि कि चली जिर्ग आहा कि तो वी सी ओंवन्य क्या हो जाएगा tab अलब अब बात आती है सब्च में जीरो क्या कि इस फार्मिले के एकॉर्ड ूडा यह formula भी पढ़ा हुआ है ना बिलकुल पढ़ा हुआ है सबसे पहले ही यह बताए थे formula तो जब V-C-O-M 0 है तो क्या यह compulsory है V1 is equal to V2 is equal to V3 is equal to so on is equal to 0 तो फिर से वोई answer not compulsory यह compulsory नहीं है अगर V-C-O-M की value 0 है तो यह compulsory नहीं है कि V1 की value, V2 की value, V3 की value यह सब भी 0 हो जाए इस ना टॉबल सरी तो भाई यह चीज़ समझ में आ गई है अब जैसे आप पर आपने लोगों ने लिखा हुआ है V-C-O-M is equal to constant भी लिखा हुआ है अपने लोगों ने कहा कि V-C-O-M अगर 0 है तो जरूरी नहीं है यह 0 हो तो उसी तरह से अगर V-C-O-M constant है तो जरूरी नहीं है कि V-1, V-2, V-3 यह सब भी constant हो तो इनी conditions को याद रखके अपने लोग अब बहुत important cases की तरह बढ़ते हैं जिनको मैंने थोड़ी से पहले आपको बताया था उनके ओपर questions अगराएंगे तो किस तरह के questions होगे उनके बारे में जरस देख लिए आप अब जैसे एक boat ठीक है एक boat हो ओग है थैक है यह boat और यह बंधा यह एक mango ठीक है अब boat कि लंज संपोसल है चार मीटर's फोटक है अवाजनी का वर्ज का वजन है गता सिक्स्ती केजिस और boat का वर्जन है किता सपोस्तरी किजिस वोट का वजने किता है सबोस्त 40 kg अगर बंदा इस कोने पर जाना चाहता है दूसरे कोने पर तो बोर्ट का displacement किता होगा यह पता करने है what will be the displacement of boat if man move to the another corner ठीक है another corner की तरफ अगर वो जाता है तो बोर्ट का displacement कितना होगा तो भी सबसे पहले चीज तो यह देखिए एक सिस्क्रम इस तरह से कि एक बड़ी दूस्री बड़ी के उपर मॉफ कर रही है ठीक तो जब ऐसा होगा तो अपने लोग क्या करेंगे observation को बाहर खड़ा करेंगे तो उसके विदर इस पक्ति है तो सारी एक सिस्टेंज जो बूर्ट का वो इधर आ गया तो बंदा कितना डिसन्स कवर करेगा एक सो इदर आ गया तो बंदा कितना कवर करेगा और माहीं ने जक्स ठीक है तो फॉर्मला वही सेम आपको लगाना है फिर से आर इस इक्वाल टू एम बन आर वन प्लस एंटू आर टू ओल डिवल्ट बाए एम बन प्लस एंटू ठीक तो यहां पर और सेंट्रों मास्टिक्स रागा चेंज नहीं कर रहेंगे अपने लोग तो वह 0 हो गया तो क्या मिला एम वन डी आर वन प्लस एंटू डी आर टू इस एक्वल तो आया जीरो तो दी आर वन चेंज इन पॉजिशन ऑफ मैं तो चेंज कितना होगा तो देखा जाया तो उसका जाना था पूरा पूरा बोट का डिसंस कवर करना था चार मीटर बाहर बढ़ा खड़ा हुआ बंदा क्या देखेगा अब देखो ना यह बोट है तो यह बोट है कंपली ठीक बं अधरवाला जो पार्ट है वह एकसाया जाइस मूमें फॉर्तिके जिबोट तो बंदा घी टाइगा एकस पर्ट ने एकस पर्ट उसने कवर ने करा बागी कवर करा तो बागी कितना था चार मेंस एकस को मीनस करती तो चार माइनस एकस प्लस एम टू बोट कितना 40 ठीक अब तो एक्स डी डीया टू है वो कितना हो तो फोर माइनस एक्स पॉस्टिव लिया वो इधर कि दरफ था एक्स आपका इधर कि दरफ है तो माइनस का एक्स लेना हो पड़ेगी ठीक अब इसको करेंगे सॉल तो ध्यान से लेखिए यह आ गया इधर 40x तो प्लस का हो गया 40x इध 60 x 240-60x इधर आ जागा तो 100x इस एक्वल टू 240 तो जीरो से जीरो कैंसल एक्स की वेलव कितनी 2.4 तो कितना डिस्टेंस कवर करा बोट ने 2.4 सेंटीमेटर 2.4 सेंटीमेटर डिस्टेंस आपकी जो बोट है वो उतर की तरफ हो जाएगी बास समझ में आई है कोई दिक्कत त सब्सक्किल हुआ है को अगर दองव सब्सक्क्राइल एगर मैं यहाए है को आपक गया हुँआ है को अग अग और विसले मैं माल जेता हूं 28ग ऑ़ 20 श एकिरी कविलवं इसका माज समॉल है नुमेरिकल विल्टिशन में आगर के ऐसे करते हैं और इसको कम्प्लीट लेंथ L कवर करनी है ठीक है अब अगर इसको टॉप मोस्ट पोजीशन पहुंचना है बैलून के तो आपको फिर उसके बाद यह पता करना है कि बैलून कितना नीची आएगा तो माल लिया जाए बैलून नीची आगया सब्सक्राइब ना अगया एक्स दिस्टेंज ठीक तो मौंके के लिए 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 ठीक है डिस्टेंस कितना गवर करा तो ऊपर की तरफ जा रहा था एल पॉसिटिव के लिया मैं अगर बट गर तो गवर करेगा नहीं क्योंकि बै सब्सक्राइब करना पड़ेगा एल माइनस एक्स पॉसिटिव लिया मैंने उपर बला एंटू कैपिल एम हो गया ठीक है बैलू नीची आ रहा है तो वह माइनस का एक्स हो जाएगा इस एक्कल टूबट जीरो उधर भेज़ दोगे तो स्मॉल एंटू एल माइनस एक्स वि एक्स की वेल्यू स्मॉल एंट प्लस कैपिटल एंट इस तरह पेज़ दीजिए तो स्मॉल एक्वल टूट एंट एल अपॉन स्मॉल एंप्लस कैपिटल एंट कोई डाउट तो नहीं तो यह है वो पर्टिकुलर डिस्टेंस जो आपका बैलून नीचे की तरफ कवर करेगा अब आगे सुनिये अगर मैं मान लेता हूं कोई वेज है ठीक है कोई वेज है आपका और इस वेज़ पर कोई भी आपने एक ब्लॉक रखा हुआ उसका मासमालिया स्वां इसका मासमालिया एट एnt लिए इसवेज्का मासमालिया एट और इसक्तरी नमभाई है suppression असे का है यह वच्ष्ष और आपको यह पता करना है आपको यह बता करना है क्यों विःचक्तर कि मूव करेगा जब यह नीचे की तरफ रोल करेगा यह भी frictionless है तो भई आपको अब यहां पर यह सोचना है खोड कि ब्लॉक जब नीचे आएगा तो आपका प्रोस इदर की तरफ लगेगा और यह आपका ब्लॉक इदर के तरफ मौफ करना शुरू करतेगा तो होरिजन्टल डिस्टेंस ब्लॉक को कवर करना है वो कितना चार सेंटीमेटर्स के चार कवर करेगा नहीं क्यों कि आपका यह वैश इदर के तरफ चला जागा समस्टिंग उसने एक डिस्टेंस कवर कर लिया तो यह एक्स डिस्टेंस तो आपका कवर नहीं करेगा कौन यह ब्लॉक क्यों कि वालोड इदर आ चुकर और यह ब्लॉक पहले से यहां तो यह डिस्टेंस छोड के बाकि दिस्टेंस हो कवर करेगा तो फॉर्मुला वही सेम रखेंगा है एम वन डियार वन प्लस एम टू डियार टू विल बेक्वल दूट जीरो एम माइनस एम एक्स इस एकल टू प्लस का हो जाएगा एट एम एक्स ठेक इसको उदर भेजो तो फॉर एन वेल वे एकल टू नाइन एक्स एंस एम कैंसल तो एक्स के विलिए कि आई फॉर अपॉन नाइन सेंटीमीटर तो यह पर्टिक्लर वो डिस्टेंस है जो आपका वेज इदर के तरह मूवम्मेंट की बज़ा से ब्रडियूस करेगा भी तेक अब आपके पास एक लास कॉशन है है थोड़ा सा हटके है थोड़ा सा हटके वस अभी दरग दो पॉड़ अब तीन बॉड़िश की we are coming towards center center के तरह भाएंगे भो then find how much do the boat move how much do the boat move कितना displacement boat के अंदर कवर होगा जो तरह मास फिस्टा है और इनिशली आपका सुट्रम रेस्ट परता इनिशली तो ठीक तो क्या होगा इसमें M1 DR1 plus M2 DR2 plus M3 DR3 is equal to 0 इन बोड़ी कीनों के लिए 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 वाली बोड़ी होगे तो मालों इसका बजन है चालीस किलो यह आपकी बी होगे तो 50 किलो यह आपकी आपकी बोट होगे जिसका मालों टेक्ट किलो टेक्या है तो सेंटर प्याने का मतलब है तो दोनों कितना कितना आकर जाए के दोनों जाएंगे दो दो संतीमेटर आपके दोनों के बीच-श्यों exist बोट सपोस्पोस इधर आगई एक्सफोस इधर आगई एक्स अब अगर बोट इधर आगई एक्स हुए आगई तला गया तो इसने इत्रा इसका बाट तो वह किता हो जागा तूमॉस देख्शन में था बट एंटु के अगर माथ करो 50 गेज तो इसको यह डिस्टन्स भी अब इसको करेंगे तो 80 माइनस 40 एक्स प्लस 50 डिटू 100 प्लस 50 एक्स प्लस माइनस का 20 एक्स वेल एक्वल टुवाट कम्प्लीटली कम्प्लीटिव कोश्चंस है मैं आपको पहले बता दू पब्लिकेशन की बुक्स में हाड्ली आपको एमसी को मिल जाएगे बैसे नहीं मिले आपके लिए ठीक है अब 80 प्लस 100 110 हो गया तो 180 हो गया माइनस 60 अब प्लस 50 तो माइनस का 10x हो गया इस एक्वल टू जीटा अच्छी लगी होगी ठीक है अच्छी लगी होगी ठीक है